महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, पूजनीय पंडित जी की कथा शिव महापुराण से सुनकर ही मैं आपके लिए नए नए वीडियोस लाती रहती हूँ। जब भी वो नए वीडियोस बताते हैं, उपाय बताते हैं, तो मैं आपके लिए नए नए वीडियोस बनाती रहती हूँ और उन्हें सही ढंग से आप तक पहुँचाती रहती हूँ ताकि आप सरल भाषा में उन्हें समझ पाएँ। उनतीस अप्रैल को वैशाख माह की शिवरात्रि है। उनतीस अप्रैल शुक्रवार के दिन यदि आप आपकी कोई मनोकामना है या बहुत समय से पूर्ण नहीं हो पा रही है तो उसे पूर्ण करने का इससे बढ़िया अवसर आपको प्राप्त नहीं हो पाएगा। आपको क्या करना है, उनतीस अप्रैल के दिन बहुत ही छोटा सा और सरल सा उपाय है, कोई भी व्यक्ति आसानी से इसे कर सकता है। सबसे पहले आपको क्या लेना है, एक मिट्टी का, क्योंकि मिट्टी बहुत ही शुद्ध मानी जाती है, तो मिट्टी का आपको एक मटका लेना है। उस मिट्टी के मटके में आप शुद्ध जल भर लें। अब उस जल को कम से कम आप पंद्रह से बीस मिनट रहने दें उसी में। फिर उसके बाद जो आप तांबे का लोटा ले लें। तांबे का लोटा नहीं हो तो और भी कोई पात्र ले सकते हैं, लेकिन तांबे का लोटा बहुत ही शुभ माना जाता है। जो जल आपने मिट्टी के पात्र में रखा है, मिट्टी के घड़े में रखा है, उस घड़े का पानी आपको तांबे के लोटे में भरना है। और अब आपको चाहिए एक बेलपत्र, पर उस जल में बेलपत्र को नहीं डालना है। अब आप तांबे के लोटे में जो आपने शुद्ध जल भरा है, शीतल जल लिया है और बेलपत्र, आप इन दोनों को लेकर शिव मंदिर चले जाइए। शिव मंदिर में जाकर क्या करना है, आपको सिर्फ अपने कलश से आपको बेलपत्र को टच कराना है और शिवलिंग पर अर्पित कर देना है। उसके ऊपर शिवलिंग पर आपको जल अर्पित करना है और Shree shivay namastubhayam मंत्र का स्मरण करते हुए शिव जी से अपनी मनोकामना को पूर्ण करने की प्रार्थना करनी है। पूरे सच्चे मन से और विधि विधान से करना है। कई बार लोग यह कहते हैं कि हमारी मनोकामना पूर्ण नहीं होती। कई बार ऐसा होता है कि हमारे ही द्वारा कुछ ऐसी गलतियां हो जाती हैं उपाय करते समय जिससे हमारी मनोकामना पूर्ण नहीं होती है। अगर आप सच्चे मन से और विधि विधान से और सही तरीके से उपायों को करेंगे तो शिव आपकी मनोकामना को अवश्य ही पूर्ण करेंगे। शिव के घर देर है परंतु अंधेर नहीं है। आपको इस चीज़ को याद रखना है। आप उपाय करते रहिए सच्चे मन से, किसी ना किसी दिन तो शिव आपकी सुन ही लेंगे और आपकी मनोकामना को वह पूर्ण कर देंगे। इसलिए यह अवसर वैशाख माह की शिवरात्रि को बन रहा है। पूरा दिन शुभ है। पूरे दिन में आप कभी भी शिव मंदिर जाकर इस उपाय को कर सकते हैं। बहुत ही सरल सा छोटा सा उपाय है। यदि आपके घर में कोई बीमार है तो जल जो आपने चढ़ाया है उसे रोक कर जलाधारी से थोड़ा सा अपने कलश में वापस ले लें और अपने घर जाकर जो व्यक्ति बीमार है, रोग से ग्रसित है, उसे उस जल का आचमन करा दे। आचमन का मतलब मैं समझती हूँ कि आपको पता होगा, जब भी हमारे घर में पूजा पाठ होती है तो पंचामृत का और या जल का आचमन हमें पंडित जी करवाते हैं। वही आचमन आपको उस रोगी व्यक्ति को कराना है, अपने घर के सदस्य को कराना है और बेलपत्र खिलाना है। तो आप कर सकते हैं। कोई अगर बीमार नहीं है घर में तो बस आपको जो मैंने सिंपल सा उपाय बताया है वही उपाय को आपको करना है। पर याद रखिए, यह उपाय सबको करना है। अगर आपकी मनोकामना किसी से भी व्यक्ति से जुड़ी हो, नौकरी से जुड़ी हो, व्यापार से जुड़ी हो, किसी कार्य से जुड़ी हो, किसी मीटिंग से जुड़ी हो, किसी बच्चे की पढ़ाई से जुड़ी हो, अपने शादी विवाह से जुड़ी हुई मनोकामना हो, सब मनोकामना इस दिन शिव अवश्य ही स्वीकार करेंगे। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, आपको वीडियो पसंद आया हो, उपाय पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में Shree shivay namastubhayam, Om namah shivaya, हर हर महादेव ज़रूर लिखें। वीडियो को तुरंत ही लाइक कर दें। आप वीडियो को कभी भी लाइक नहीं करते हैं, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। आप वीडियो को लाइक करा करिए। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरा जब भी कोई नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, हर हर महादेव।